अगर आपको भी आखों के सामने च्छा जाता है ब्लाक आउट तो क्या करें? हमारे चैनल में आपका फिर से स्वागत है जहां हम important health issues पर चर्चा करते हैं और आपको बहुत important जानकारी प्रदान करते हैं आज हम एक medical emergency का समधान करने जा रहे हैं जो किसी के साथ भी हो सकती है अपनी आखों के सामने blackout का अनुभफ करना है यह जानना महत्वपूर्ण है कि अपनी सुरक्षा और भलाई सुनुचित करने के लिए इस्थिति को कैसे संभालना है तो चले शुरू करते हैं सबसे पहले आईए समझें कि actually blackout क्या है एक blackout जिसे consciousness और unconsciousness के temporary loss के रूप में भी जाना जाता है तब होता है जब brain में blood flow और oxygen का temporary disturbance होता है यह विबिन कारणों से हो सकता है जैसे blood pressure में अचानक किरावट, low blood sugar level, dehydration और heart condition जब एक blackout होता है तो जल्दी से action लेना और following steps उठाना जरूरी है पहला शान्त रहें जब आप किसी को blackout का अनुभव करते हुए देखते हैं तो सबसे महत्वपून बात यह है कि शान्त और रुचित रहें घबराहट स्थिती को बढ़ा सकती है और व्यक्ति की मदद करना कठिन बना सकती है गहरी सांस ले और स्थिती का आकलन करने पर ध्यान दे सुरक्षा सुनचित करें किसी भी potential hazards के लिए immediate environment का जाच करें नुकीली वस्तूओं, furniture या ऐसे किसी भी चीज से शेत्र को साफ करें जिससे गिरनेप के दोरान चोट लग सकती है यदि blackout का अनुपफ करने वाला व्यक्ति खड़ा है तो आगे की चोट को रोकने के लिए उन्हें धीरे से जमीन पर ले जाएं पैरों को उपर उठाएं एक बार जब व्यक्ति जमीन पर आ जाए तो पैरों को अपने सीने के फिर पर उपर उठाएं ये ब्रेन में ब्लड प्रो को भेतर बनाने और consciousness को री स्टोर करने में मदद कर सकता है उनके पैरों को उपर उठाने के लिए पास की किसी वस्तू जैसे कुरसी या कुशन का उपयोग करें याद रखे पैरों को उपर उठाना हर किसी के लिए उपयोग नहीं होता है अगर आपको सिर्या गर्दन की चोट का संदय है या यदी वैगर्वती है तो इस कदम को छोड़ना और अगले एक पर आगे बढ़ना सबसे अच्छा है टी हाइडरेशन और लो ब्लड शुगर ब्लाकाउट्स में योगदान कर सकते हैं यदी व्यक्ति होश में आ जाएं तो उसे धीरे धीरे पीने के लिए पानी दें को कॉल करें और उचित उपचार के लिए व्यक्ति को नियरेस्ट हेल्फ पेसिलिटी में ले जाएं अंत में यदी आप ब्लाकाउट देखते हैं तो शांत रहना याद रखें सुरक्षा सुनुचित करें पेरों को उपर उठाएं जब तक कोई मध्धेद ना हो हाइड्रेशन और ख्लूपोज ले और मेडिकल हेल्प ले ये कदम सिथी को कम करने और व्यक्ति को भलाई सुनुचित करने में मदद कर सकते हैं आज हमसे चुणने के लिए धन्यवाद हम आशा करते हैं कि आपको यह विडियो जानकारी उपयोगी लगी होगी और आप ब्लाकाउट आपता स्थिती से निपटने के लिए अधित्यार महसूस करेंगे याद रखें सुचित किया जाना और तुरंत कारे करना सभी अंदर ला सकता है सुरक्षित रहें ध्यान रखें और हम आपको अगली बार मिलेंगे